दोस्तों पिछले कुछ महिनों से इस्ट यूरोप से लेकर सेंट्रल एशिया तक राजनीतिक उतल पुतल चर्चा में है बेलरूस हो या यूक्रेन, कजाखिस्तान हो या बैल्टिक्स हर जगे किसी न किसी रूप में कॉन्प्रेट्स की स्थिती बनी हुई है इन सब मुद्दों ने अचानक से इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के विद्वानों का ध्यान ताइवन स्टेट से अपनी और खीश लिया है ऐसा इसलिए क्योंकि इन सभी देशों द्वारा फेस्ट प्रॉब्लम्स का लिंक कहीं न कहीं एक ग्रेट पावर रुष्या के साथ जुड़ा हुआ है पोलेंड और बैलिटिक स्टेट्स जैसे लिथिवानिया लात्विया के साथ बेलरूसियन बॉर्डर्स पर चल रहे माइगरिन क्राइसिस के बारे में तो आपने सुना ही होगा इसके पीछे बिलरूसियन डिक्टेटर्स अलेकसेंडर लोकाशनको का हाथ है जिससे रुष्या सपोर्ट करता है इसके लवर 2014 में कराइमेन इन्विजन के बाद से लगातार रुष्या और युकरिन के बीच टेंशन्स बढ़ते ही जा रही है जो पिछले दो सालों में और जादा एसकलेट हुई रिपोर्ट्स कहती हैं कि आज युकरिनियन बॉर्डर में लगभग 1,20,000 रूसी सैनेबल तैनात है उधर कजाकस्तान में मैसिव एंटी गवर्मेंट प्रोटेस्ट हो रहे हैं जिनने दवाने के लिए कजाकस्तान गवर्मेंट ने रुषियन ट्रूप्स का सहरा लिया है इन सभी इवेंट्स को देखते हुए कुछ एनलिस्टों ये दाफा भी कर रहे हैं कि पुतिन के अंडर रुषिया अब सार के रुषियन अंपायर और फॉर्मर सोवेट यूनिन की तरह विस्तारवादी होने लगा है आज की वीडियो में हम इसी क्लेम का एनलिस्स करेंगे और evaluate करेंगे कि आखिर कैसे सोवेट यूनिन की expansionist mentality को फिर से रुषिया एडॉप्ट कर रहा है हमें तिहास में पीछी जाते हुए आपको ये भी बताएंगी कि पुतिन के रुषिया के लिए ये कोई नई बात नहीं है क्योंकि ऐसी हरकते रुषिया 1999 से कर रहा है यानि तब से जब से पुतिन पावर में आये है जी हाँ दोस्तों आपको ये जानकर हरानी होगी लेकिन सच्चाई यही है चली शुरुआत करते हैं रुषिया के expansionism की कहानी को और सबसे पहले चलते हैं कजाकस्तान में चल रहे प्रोटेस्ट की और नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है आदर्श और स्वागत है आपका study IQ में दोस्तों कजाकस्तान में चल रहे प्रोटेस्ट और प्रोटेस्टर पर क्राकडाउन दोनों ही सोवेत रिश्या की याद दिलाते हैं जी हाँ 1956 में हंगेरियन रिवल्यूशन के दरान सोवेत आर्मी ने ऐसे ही रिबल्स को वाइलेंटली सप्रेस किया था जब हंगरी की जनता स्टैलिनिस्ट हंगेरियन गवर्मेंट के खिलाफ प्रोटेस्ट में उतर गई थी एक एसेमेट के हिसाब से हंगेरियन रिवल्यूशन को जब सोवेत आर्मी ने को चलना शुरू किया तो लगबग 25,000 हंगेरियन्स को मौत के घाट उतार दिया गया था ऐसा ही एक और इवेंट 1968 का प्राग स्प्रिंग है प्राग स्प्रिंग चेकोस्लोवाक सोशलिस्ट रिपबलिक में लिबरलाइजेशन और मास प्रोटेस्ट का एक दौर था जब रिफॉर्मिस्ट अलेक्जेंडर ड्यूपसेक वहां सिटीजन के राइट को एकस्पैंड करने की तयारी कर रहे थे ये एरिया सोवियत के स्फियर आफ इंफिलेंस में आता था और सोवियत हेड ब्रेजनेव को ड्यूपसेक के रिफॉर्म्स पसंद नहीं आये इसलिए वार्सव पैक्ट के तहट सोवियत ने लगबग पांच लाग ट्रूपस भीच कर चेकोस्लोवाक सोशलिस रिपबलिक को अकुपाई कर लिया और वहां की जंता के साथ आत्याचार हुए नतीजन एक मैसिव वेव अफ इमिग्रेशन पूरे देश से हुआ और सिटीजन्स सोवियत के विरोध में खड़े हो गए आज कजाकिस्तान में जो हो रहा है वो प्राग स्प्रिंग और हंगेरियन रिवलुशन से काफी हद तक मैच करता है जिस तरह से प्राग स्प्रिंग में वर्सव प्राग नाम के कलेक्टिव सेक्यूरिटी अरेज़्मेंट का इस्तमाल कर सोवियत ने वहां के लोगों की अवास को दबाया वैसे ही आज पुतिन भी कलेक्टिव सेक्यूरिटी ट्रीटी और्गनाइजेशन या सीएस्टियो का इस्तमाल कर कजाकस्तान में रिश्यन इंटर्वेंशन कर रहे है इस एरिया में एक पुरानी कहवत है Warsaw Pact की तरह CSTO वो Defensive Alliance है जो खुद के ही मेंबर्स को इन्वेट करने में यूज होता है सोवियत ने जब हंगरी और प्राग स्प्रिंग में इंटर्वीन किया था तब उसने इन रिवलुशन के पीछे American agents का हाथ बता कर अपने attacks को justify किया वैसे ही आज Russian elites कजाकिस्तान के protest को color revolution बता रहे है यानि एक ऐसा revolution जिसके पीछे foreign enemies का हाथ है कजाकिस्तान के pro-Russia president तोकाइव ने तो protesters को terrorists ही बता दिया है लेकिन प्रोफेसर Eric Marat और Esil Tutulmu color revolution के क्रेम को एकदम खारिज करते हैं जोई एक leader नहीं है और असल दिक्कत यह है कि वहाँ की जनता कजाकिस्तान government से actually में frustrated है यह protest genuine और peaceful थे और protesters अपने socio-economic grievances का हल चाहते थे यह protest उस कजाक political system के खिलाफ reaction है जिसने तीन दशक से वहाँ कुछ गिने चुने elites को ही फाइदा पहुचाया है आज कजाकिस्तान के power elites ही वहाँ के most lucrative enterprise को control करते हैं जिन्हें वहाँ के state का support है जबकि common जनता low wages और loans पर survive करती है और कजाकिस्तान के power elites को रिशिया का support है जो अपने geopolitical interest के लिए कजाकिस्तान के रास्ते पूरे central Asia में अपनी hegemony maintain करना चाहता है कजाकिस्तान उस list में अकिला नहीं है जहांके political elites की मदद से रिशिया अपना dominance maintain करता रहा है और जब-जब वहां की जनता या anti-russian leaders ने Russia supported elites का विरोत किया तब-तब रिशिया ने इसे lightly नहीं लिया इसका proof हमें रिशिया के दो दशक पुराने इतिहास में मिलता है चलिए देखते हैं कैसे दोस्तो व्लादमर पुतिन जबसे Russian Federation में पावर में आये हैं तब से ही रिशिया ने खुद के expansionary foreign policy को शो किया है वो लगातार post-soviet states और आसपास के देशों में अपना influence बढ़ाने में लगा रहा इसका सबसे पहला example चेचन्या है चेचन्या आज Russian Federation का हिस्सा है लेकिन 1991 में सोवयत के कुलाप्स के पहले ही चेचन्या ने अपना independence declare कर दिया था लेकिन रिशिया के तत कालीन हैज बोरिस यलस्टीन ने ये accept नहीं किया इसके चलते रिशिया और चेचन्या के बीच फर्स्ट रशो चेचन वार 1994 में शुरू हुआ और दो साल भाद चेचन फोर्सिस की जीत के साथ खतम हुआ रिशियंस ने चेचन्या को officially एक independent state recognize किया लेकिन जब former KGP spy पुतिन की रिशियन पॉलिटिक्स में 1999 में प्राइम रिस्ते के तरह entry हुई तो Yelstein और पुतिन ने मिलकर चेचन्या पर फिर से attack कर दिया इसी दौर में Yelstein ने resign भी किया और पुतिन officially president बने दुनिया 21st century में enter कर रही थी और Russian politics भी पुतिन के साथ बदलने लगी पुतिन के एंडर रशिया ने second Russo-Chechen war जीत लिया और चेचन्या को year 2000 में रशिया ने officially annex कर लिया लेकिन कहानी यहां खतम नहीं हुई पुतिन का confidence बढ़ा और तीन साल बाद ही उन्होंने एक और post-soviet state जौर्जिया को target बनाया जौर्जिया रशिया के south western border पर इस्थिद एक देश है 2003 में जौर्जिया में massive protest हो रहे थे जिसे rose revolution का नाम दिया गया इन प्रोटेस्ट के चलते 2004 में जौर्जिया में एक pro-US leader मिखाईल साकाश्विली प्रेसिडेंट बन गए और ये बात पुतिन को पसंद नहीं आई इसलिए conflicts और tensions बिल्ड हुए और finally 2008 में Georgian Central Government और उसके autonomous state अपखाजिया और South Assetia के बीच conflict शुरू हो गया रशिया के लिए ये golden opportunity थी जिसका इस्तमाल कर उसने जौर्जिया में intervene किया पांच दिन के war के बाद अपखाजिया और South Assetia ने अपना independence डिक्लेयर कर दिया और रशिया ने इन्हें independent state की तरह recognize कर लिया लेकिन कहानी यहां भी खतम नहीं हुई रशिया ने इन दिनों states के साथ military cooperation agreement sign कर उनकी territory में अपने military basis set up किये और 4000 soldiers और S-300 defense system establish किया इसके लावा Ukraine की कहानी तो आप जानते ही है 2013 में जब Ukraine के pro-russian president Victor Yanukovic ने European Union के साथ association agreement को लेकर चल रही preparations को suspend कर दिया तो पूरे Ukraine में pro-European जनता सडको पर आ गई थी इन protest को euro maiden नाम दिया गया जिसमें 100 से जादा लोग मारे गए इन incident के बाद Ukrainian Parliament ने Yanukovic को remove कर दिया और Ukraine में Alexander Turchinov के अंडर interim government बनाई गई इसे Putin ने कू बता दिया और कहा कि जरुवत पढ़ने में वो militarily Ukraine में intervene करेंगे और इसी tension के मोहल में Russia ने Crimea का annexation कर लिया इसके बाद Russia ने Crimea में Soviet जैसे military bases भी बनाने शुरू कर दिये और लगबग 30,000 soldiers deploy किये Crimea में Russia ने S-400 missile defense system भी deploy किया 2014 में ही कई Russia back protesters ने Ukraine में Russia के जंडे भी फैराए ये tensions आज भी खतम नहीं हुई है और इसका नतीज़ा है कि Ukrainian borders में लगतार Russian deployments बढ़ रहे हैं और war जैसा महल बना हुआ है ऐसा ही काम Russia ने सीरिया में भी किया जब उसने Arab Spring Protest के बाद actively Al-Assad की dictatorial government को support किया Syrian civil war में Russian role ने civil war को बढ़ा दिया जिसका सबसे ज़्यादा वहाँ के terrorist groups जैसे ISIS को हुआ अपने military support के चलते Russia को Syria से कई benefits भी मिले जिसमें Syria के northern edges में Russian military bases सबसे important है जोस्तों Ukraine कजाकस्तान के current turmoil के लावा एक और post Soviet state का group है जो लगादार Russian threat से डरा हुआ है अब चलते हैं Baltics की ओर Baltic region Eastern Europe में इस्थित तीन दीशों से बना हुआ है Estonia, Latvia और Lithuania अपनी annual report में Latvian State Security Service ने एक conclude किया कि उसकी security के लिए 2021 में number one security threat Russian secret services है Russia के दोस्त यानी Chinese और Belarusian agencies second और third threat माने गए इसी दौरान December 21, 2021 को Estonia, Latvia और Lithuania के defense ministers ने एक joint statement में कहा कि Russian और Belarusian threats को counter करने के लिए joint efforts की जरुआ है हम आपको बता दें कि East Europe और Russia के Western border के पास अस्थित तीनों Baltic states Belarus, Moldova और Ukraine के साथ former Soviet states है तीनों Baltic states Russian empire का हिस्सा भी हुआ करते थे और यहां significant Russian speaking population भी रहती है इसके history के चलते कई Russian elites और लोग मानते हैं कि इन states में Russian control justified है इसके लावा ये state Russia के लिए geopolitical significance भी रखते हैं क्योंकि इनके इस्तेमाल से वो यूरोप में अपना sphere of influence maintain कर सकता है Crimean annexation और उसके बाद US द्वारा imposed sanctions ने Russia के लिए इन states को और भी जादा important बना दिया है यही वज़ा है कि Baltic के leaders को Russia से डर लगता है वहाँ की leader ने कई बार Ukrainian border में बढ़ रहे Russian military presence को भी इसलिए criticize किया है और Ukraine के साथ खड़े रहने की बात की है खैर Baltic states का ये डर नयार नहीं है वो हमेशा सही रशिया जैसे बड़े state के प्रती skeptical रहे है इस region में Russia के रिष्टे किवल उन देशों के साथ अच्छे है जहां की सरकारें corrupt oligarchs चलाते है और जहां की democratic institution paralyzed है Baltics के लोगों की memory में Soviet era के operations और sufferings आज भी जिन्दा है गुलक्स में mass deportations हों या KGB वैंस द्वारा Soviet rule के opponents का abduction ये सब Baltic state के लिए uncomfortable memory है 1956 में Hungarian revolution को कुचलना हो या 1968 में Prague spring ये भी Baltic state ने करीब से देखा है खैर 1991 में जब Soviet का पतन हुआ तो दुनिया को उम्मीद थी कि चीजे बदलेंगी लेकिन सस्तो ये है कि एक brief period की शान्ति के बाद चीजे वैसे ही हो गए रशिया में व्लादिमिर पुतिन तो दोस्तो रशिया और पुतिन का ये तिहास दिखाता है कि कैसे रशिया का Soviet जैसा behavior नया नहीं है बलकि इसके roots 20 साल पुराने है पर हम ये कह सकते हैं कि आज रशिया पहले से और ज़़दा aggressively अपने expansionist एजंडास को follow कर रहा है इस पूरे मुद्ध को लेकर आपका क्या opinion है comment section में जरूर बताईएगा आज की वीडियो के इतना ही I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ share करना मत बूलेगा हम मिलते हैं के लिए वीडियो में तक लिए जय हिंद शय भारत